परदानमंत्री निरेंदर मोधी ने वारानसी विच पहले अंतराश्ट्री क्रिकेट स्टेडियम दा नी पत्थर रखे आए स्टेडियम चार सो पंजा क्रोड रुपे दी लागत दे नाल ती एक कड़ दे खेतर दे विच बनाया जावेगा उतर प्रदेश सरकार ने किया है क उसने स्टेडियम दे लेई जमीन अक्वाईर करन दे लेए 121 करोड रुपे खर्च की तिहान जद के बी सी सी आई इस ते निर्मान दे 303 करोड रुपे खर्च करेगी स्टेडियम दे दिसंबर दोहुजार पच्ची तक मुकमल होंदी संभावना है परदान मंत्री नरेंदर मोदी ने शनिवार नू उतर परदेश दिवारा नसी दे गंजरी वेच पहले अंतराश्वी केकर स्टेडियम दा नी पत्थर रख्या जी ट्वंटी समिट किया भूत पूर सफलता के उपरांत अनेक उपलब्धियों के साथ आधनिय प्रधान मंत्री जी का आज उनकी अपनी कासी में आगमन हुआ है इस उसर पर उत्तरप्रदेश सरकार और आप सभी कासी वासियों की ओर से मैं आधनिय प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से स्वागत करता हूँ अविनन्दन करता हूँ भायो बेनो जी ट्वंटी की थीम के न रूप ग्लोबल लीडर्स को भारत के सामर्थ और सक्ति को नजदीक से देखने का उसर प्राप्त हुआ इस समिट में वसुधेव कुटुम्ब कम के अनुरूप ग्लोबल लीडर्स की उपस्तिती भारत के बैस्विक लीडर के रूप में उभरतेवे नित्रित्व के रूप में देश की 140 करोड जन्ता ने अनुभो किया है पिशले साड़े नौ वर्स के दोड़ान दुनिया की सबसे प्राचीन आध्यात्मिक और सांस्कृतिक नगरी के रूप में अविनासी कासी के समक्र विकास को देश और दुनिया के सामने आध्ये प्रधान मंत्री जी के नेत्रत्व और मार्ग दर्सन ने जिन उचाईयों के ओर पहुँचाया है आज एक बार फिर से आध्ये प्रधान मंत्री जी अनेक उपहारों के साथ कासी में आये है और पहली बार उत्तरप्रदेश में भारतिय किर्केट कंट्रोल बोर्ड के द्वारा किसी इंटरनेशनल किर्केट स्टेडियम का निर्मान का कार्य हो रहा है आज उसके आधार सिला आध्ये प्रधान मंत्री जी के करकमलों से यहां पर रखी जा रही है इस उसर पर प्रदेश के सभी खेल प्रेमियों की ओर से आध्ये प्रधान मंत्री जी का धिर्दै से स्वागत और अविनन्दन करता हो इस उसर पर भारतिय क्रिकेट को एक नई उचाई प्रदान करने वाले और क्विकेट के जनून को जिनोंने घर घर तक पहुँचाया भारतिय क्रिकेट के ऐसे महांतम जो पूर खिलाड़ी हैं जिनमें सी सुनील गावसकर जी, सी कपिल देव जी, सी गुडपा विश्वनाज जी, सी सचिन तेंदोलकर जी, सी रवी सास्त्री जी, सी दिली बैंग सरकर जी, सी कर्शन दावडिक जी, सी मदनलाल जी, सी कोपाल सर्मा जी, सुस्री नीतू टेविड जी, सुस्री सुभांकी कुलकर्णी जी, और बी सी सी आई के चेर्मेन सी रोजर विन्नी जी, ये सभी यहाँ पर उपस्तित हैं, और बी सी सी आई के सचिव जिनोंने बिसेश रूची वाराना सी के इस इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में ली है, सी जै साजी और भायो बेनों क्रिकेट कैसे जोडने का कार्य कर रही है, बी सी सी आई के उपाथ्यक सी राजीव सुखला जी की उपस्तिती, इस दिसा में हम सब का ध्याना कर्शित करती है, मैं इन सभी दिकोजों का भी अविनासी कासी में, आदनिये प्रधान मंत्री जी के सानित्य में, बैस्विक अस्तर पर चमक रही कासी में, उन्हें की कासी में, आदनिये प्रधान मंत्री जी का और भारतिये किरकेट के इन सभी धरंदर महान तम खिलाडियों का खिर्दै से स्वागत और अभिनंदन करता हूँ भायो बेनो पिसले नौव वर्स के दोरान हमने पुरे देश के अंदर एक नई कारिय संस्कृति को देखा है प्रतेक छेत्र में अभूतपूर विकास हुआ है और खेल और खिलाडियों के बारे में पुरे देश की सोच को बदला है खेलो इंडिया खेलो के मात्यम से फिट इंडिया मूवमेंट के मात्यम से सांसत खेल कूत प्रतिस्परदा के मात्यम से जहां देश के अंदर खेल और खिलाडियों के प्रति लोगों की धाना को बदलने में बड़ी भूमिका का निरुवान हुआ है वहीं साती साथ खेल इंफ्रस्ट्रक्चर के लिए भी हर जन्पत में खेलो इंडिया सिंटर की अस्थापना का कार्य हर अब अब खेल के मैदान का कार्य बनाने का कार्य हर विकास घंड स्थरपर मिनिस्टेडियम बनाने का कार्य और साथीचात जन्पदस्टर पर स्टेडियम निर्मान की कारवाई भी इक दिस्क्रश पर आगे बढ़ी है यह वारानसी में और सजोक से एक स्टेडियम का निर्मान वर्तमान में चला है और यह उत्तरब्रदेश का तीसरा इंटरनेशनल और बीसी सी आई के द्वारा निर्मित क्या जाने वाला पहला इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम है जो पूरवी उत्तरप्रदेश और बिहार के क्रिकेट प्रेमियों को खेल के प्रती इस जनून के साथ जोड़ने का एक अद्बुत मंच प्रप्रदान करेगा मैं इस होसर पर वी सी सी आई के प्रती हिर्दे से धन्य बाद क्यापित करते हुए आद्बुत प्रदान मंतरी जी को उत्तरप्रदेश और कासी को इस उपार देने के लिए हिर्दे से आभार ब्यक्त करते हुए स्वागत और अविनन्न करता हूं जैहिन बहुत बहुत आभार आद्रणी मानिनी मुख्य मंत्री जी और अब मैं बड़े ही सम्मान के साथ मानिनी प्रधान मंत्री जी से अनुरोध करती हूँ कि सर रिमोट का बटन दबाकर आज इस अंतर राश्ट्रिय के इस्टेडियम का शिला न्यास के रुपा करके हम सब को अनुग्रहीद करें हम सब आपका अभिवादन करते हैं आपके प्रती कृतगिता ग्यापित करते हैं आपके प्रती आभार व्यक्त करते हैं नतमस्तक है हम आपके सोच के आपके विजन के और एक छोटी सी ओडियो विजियो देखते हैं हम लोग कि आखिर इस अंतर राश्री के स्टेडियम में क्या क्या खास है पाराणसी दुनिया के सबसे पुराले और निरंतरता वाले शेहरों में से जिसकी भारत की आध्यात्मिक राजधानी के रूप में भी माननेता है तिव्यता और अध्यात्म से परिपूंड काशी 2000 से भियतिक मंदिरों, रमनी घाटों और पवित्र तीर्थ स्थनों के लिए विश्व विख्यात है माननिय प्रधानमंत्री और काशी के सांसर श्री नरेंद्र मोदी जी के यशस्वी नेत्रित्व में काशी में पिछले नौ-दस सालों से अभूत पूर्व विकास की जो अविरल भारा बह रही है उसमें एक और एहम अध्याय जो रहा है क्योंकि यहां एक विश्वस तरिये क्रिकेट स्टेडियम भी बनने जा रहा है उत्तर प्रदेश जहां क्रिकेट सितारों की एक लंबी श्रिंखला है उन्होंने भारत को खासी प्रसिद्धी दिलाई है इन में शामिल है सुरेश रहना, मुहम्मद कैफ, खून अम्यादव, आरपी सींग, घुगनेश्वार कुमार, गुपाल शर्मा, प्रवीन कुमार, कुल्दी ज्यादव, पीउश चावला, रिंकु सिंग सहित प्लाइटिंग मास्ट, बेतरीन ट्रेनेट सिस्टम, ब्लग औन प्ले ब्रोड कास्टिंग धांचा गत सुविधाएं, पाट रूफ, एक्स्क्लूसिव नेट वाले प्रैक्टिस ग्राउंड और पार्किंग के लिए परियाप्त जगह है साउथ पविलियन के उपर लेवल में एक विशिष्ट बीवी आईपी, वी आईपी जोन होगा, जिसमें डाइनिंग के सुविधाबाले कॉर्परेट बॉक्स और लाउंज होंगे स्टेडियम तक सुगम पहुँच के लिए डेडिकेट सडके और पाथवेज भी होंगे काशी, जहां कण कण में शिवत्व है, वहां बन रहे वर्ल्ड क्लास स्टेडियम के स्थापत्य में बाबा विश्वनात से जुड़े प्रतीकों को खूपसूर्ती से समाहित किया गया है जैसे भगवान शिव के मस्तक को सुशोबित करने वाले चंद्रमा को स्टेडियम के छट पर प्रदर्शित किया जाएगा फ्लड लाइट मास्ट त्रिशूल के आकार के होंगे मीडिया सेंटर टमरू के आकार वाला होगा साथी बाबा भुले नाथ के आध्यात में चड़ावे पेल पत्र को मुख्य भाग पर हर और एक हार की रूप में प्रदर्शित किया जाएगा स्टेडियम से जुड़ी प्रवेश सीडियों को बारानसी के घाट की सीडियों की तर्ज पर बनाय जाएगा जैसे कि माननिय प्रधानमंत्री जी का सदैव मानना है कि काशी का मिजाज है लगातार आगे बढ़ना विकास को गतिमान रखना और अपनी उर्जा और उमंग से सब को प्रेरिद करना इसी कड़ी में काशी को मिलने जा रहा है अंतर व्राष्ट्री एक प्रिकिट स्टेडियम जो इस पूरे क्षेत्र के लिए नए अवसर और नए संभावना इस्विज़ित करेगा जी ट्वंटी की सफलता नारी शक्ती वंदन अभिनियम और चंद्रियान की उडान के बाद जो थोड़ी बहुत कमी बची थी वो आज मानेनी प्रधान मंत्री जी ने पूरी कर दी और उसका परणाम है आपके गगन भेदी नारे जोरदार तालिया आप सब की तरफ से आभ असर पर हम सब को एक बार फिर अपने आशिरवाद की चत्र सायात से अभिसेंशित करें मानने प्रधान मंत्री जी हार हार महादेश उस्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जिमान योगी आदितिनाज जी मंच पर विराजबान यूपी सरकार के अन्य मंत्री गण जनव प्रतिनीजी गण इस कारकम में मौझूद देश के खेल जगत से जुड़े सभी वरिष्ट महानुभाव और मेरे प्यारे काशी के परिवार जनो आज फिर से बनारस आवे का मौका मिलल हो जोन आनन बनारस में मिलला ओकर व्याक्या असंभव है एक बार फिर बोलिए ओम नमह पार्वति पते हर हर महादेश आज मैं एक ऐसे दिन काशी आया हूं जब चंद्रमा के शीव शक्ति पॉइंक तक पहुंचने का भारत का एक महिना पूरा हो रहा शीव शक्ति याने वो स्थान यहाँ बीते महिने की 23 तारिक को हमारा चंद्रयान लेंड हुआ था एक शीव शक्ति का स्थान चंद्रमा पर है दूतरा शीव शक्ति का स्थान यह मेरी काशी में है आज शीव सक्ति के इस्थान से शीव सक्ति के उस्थान पर भारत की विजय की मैं फिर से बढ़ाई देता हूं मेरे परिवार जनो जिस स्थान पर हम सब इकठा हुए है वह एक पावन स्थल जैसा है यह स्थान माता बिन्द वासिदी के धाम और काशी नगरी को जोड़े वाले रास्ते का एक पड़ाव है यहां से कुछ दूर पर हार्पिय लोकसंत्र के प्रखर पुरूश और पूर्व केंद्रिय मंत्री राज नारायन जी का गाउं मोती कोट है मैं इस धर्ती से आदर्णिय राज नारायन जी और उनकी जन्दम भूमी को सर जुका करके प्रणाम करता हूँ मेरे प्यारे परिवार जनों काशी में आज एक इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम की आधार सिला रखी गई ये स्टेडियम ना सिर्फ वारण सी बलकि पुर्वान चल के युवाओं के लिए एक बर्दान जैसा होगा ये स्टेडियम जब बनकर तैयार हो जाएगा तो इसमें एक सार 30,000 से जादा लोग बैट करके मैट देखवाएंगे और मैं जानता हूँ जब से इस स्टेडियम की तस्वेरे बाहर आई हैं हर काशिवासी गदगद हो गया है महादेव की नगरी में ये स्टेडियम उसकी डिजाइन स्वयम महादेव को ही समर्पित है इसमें क्रिकेट के एक से बढ़कर एक मैट होगे इसमें आस पास के विवाग खिलाडियों को आंतर राश्टिय स्टर के स्टेडियम में ट्रेनिंग का मोका मिलेगा और इसका बहुत बड़ा लाब मेरी काशि को होगा मेरे परिवार जनो आज क्रिकेट के जरिये दुनिया भारत से जुड़ रही है दुनिया के नए-ने देश क्रिकेट खेलने के लिए आगे आ रहे है जाहिर है आने वाले दिनों में क्रिकेट मैचों की संख्या भी बढ़ने जा रही है और जब क्रिकेट मैच बढ़ेंगे तो नए-नए स्टेडियम भी जरुरत पढ़ने वाली है बनारस का ये इंटर्डेस्टल क्रिकेट स्टेडियम इस दिमान को पूरा करेगा पूरे पुर्वांचल का चमकता हुआ ये सितारा बनने वाला है यूपी का ये पहला स्टेडियम होगा जिसके निर्मान में बी-सी-सी-ाई का भी बहुत सयोग होगा मैं बी-सी-सी-ाई के पदाजी कारियों का काशी का एम-पी होने के नाते या का संसत होने के नाते मैं आप सब का रुज़य से आभार व्यक्त करता हूँ मेरे परिवार जनो जब खेल का इंफ्रास्टेक्र बनता है इतना बड़ा स्ट्रेडियम बनता है तो सिर्फ खेल ही नहीं स्थानिय अर्थववस्ता पर भी उसका सकारात्मक असर होता है जब स्पॉर्ट के ऐसे बड़े सेंटर बनेंगे तो उसमें बड़े स्पॉर्ट आयोजन होंगे जब बड़े आयोजन होंगे तो बड़ी तादाद में दर्सक और खिलाडी आएंगे इससे होटल वालों को फाइदा होता है छोटी बड़ी खाने पिने की दुकान को फाइदा होता है रिक्सा ओटो रिक्स टेक्सी इनको भी फाइदा होता है हमारे नाव चलाने वालों को तो दो दो हाद में लड़्टू हो जाता है इतने बड़े स्टेडियम की वज़ा से स्पॉर्ट कोचिंग के नए सेंटर खुलते हैं स्पॉर्ट मैंडिजमेंट शिकाने के लिए नए आउसर बनते हैं हमारे बनारस के युवा नए खेल स्टार्टप के बारे में सोच सकते हैं विज्यो थरफी समेश स्पॉर्ट से जुड़ी बहुत सी पढ़ाई और कोर्सी शुरू होंगे और एक बहुत बड़ी स्पॉर्ट इंडिस्ट्री भी वारणसी में आएगी मेरे प्यारे परिवार जनो एक समय था जब माता पिता बच्चों को इस बात के लिए डांटते थे कि हमेशा हिलते ही रहोगे क्या कुछ पढ़ाई बढ़ाई करोगे कि नहीं यहीं हुड़दं करते रहोगे क्या यही सुनना पढ़ता था अब समाज की सोच बदली है बच्चे तो पहले से ही सीरियस से ही अम माता पिता भी स्पोर्ट को लेकर के गंबीर हुए अब देश का मिजा जैसा बना है कि जो खेलेगा वही खिलेगा साथियों पिछले एक दो मेने पहले मैं मद्द प्रदेश का एक आदिवासी राका सहरोल के आदिवासी गाउं में गया था वहाँ मुझे कुछ नवजवानों से मिलने का आउसर मिला और मैं सच मुझ बैं वहाँ का द्रश्य उनकी बाते सुनकर गे इतना प्रभावित हुआ उन युवकों ने मुझे कहा कि ये तो हमारा मीनी ब्राजील है मैंने कहा भाई तुम मीनी ब्राजील कैसे बन गए हो बोले हमारे यहां हर घर में फुटबॉल का खिलाड़ी है और कुछ लोगे ने मुझे कहा कि मेरे परिवार में तीन-तीन पीडी नेशनल फुटबॉल प्लेयर रही है एक प्लेयर रिटायर होने के बार उसने वहाँ अपना जान लगा दी और आज हर पीडी का व्यक्ति आपको वहाँ फुटबॉल खिलता नजर आएगा और वो कहते हैं कि हमारा जब एन्यूल फंक्शन होता है तो कोई घर में आपको नहीं मिलेगा इस पूरे इलाके के सैक्रो गाउं और लाखों की तादाद में लोग दो दो चार चार दिन मादान में टटे रहते हैं ये कल्चर उसे सुन करके देख करके देश के उजवल भविश का विश्वास मेरा बढ़ जाता है और काशी का सांसद होने के नाते मैं यहां आये बढ़लाओं का भी साक्षी बना सांसद खेल प्रतियोगीता के दोरान जो उत्सा यहां रहता है उसकी जानकारी मुझे लगातार पहुंचती रहते हैं काशी के युवा स्पोर्ट की दुनिया में अपना नाम कमाएं मेरी यही कामना है इसलिए हमारा प्रयार वारानसी के युवाओं को उच्चस सरीयक खेल सुविधाएं देने का है इसी सोच के साथ इस नए स्टेडियम के साथ ही सीगरा स्टेडियम पर भी करीब 400 करोड रुपिये खर्च किये जा रहे हैं सीगरा स्टेडियम में 50 से अधिक खेलों के लिए जरूरी सुविधाएं विक्षित की जा रही है और इसकी एक और खास बात है ये देश का पहला बहुस तरिय स्पॉर्ट कॉंप्लेक्स होगा जो दिव्यांग जनों को ध्यान में रखकर बनाया जा रहा है इसे भी बहुत जल्द ही काशी वाजियों को समर्पित किया जाएगा बडालालपुर उसमें बना सिंथेटिक ट्रेक हो सिंथेटिक बास्केट बॉल कॉट हो अलग-अलग अखाडों को पुच्छान देना हो हम नयान निर्मार तो करही रहे हैं पर शहर की पुरानी ववस्ताओं को भी सुधार रहे मेरे परिवार जनों खेलों में आज भारत को जो सफलता मिल रही है वो देश की सोच में आये बडलाव का परणाम है हमने स्पोर्ट को युवाओं की फिटने और युवाओं के रोजगार और उनकी केरियर से जोड़ा नव वर्थ पहले की तुलना में इस वर्ष केंद्रियक खेल बजेट तीन गुणा बढ़ाया गया है खेलो इंडिया प्रोग्राम के बजेट में तो पिछले वर्ष की तुलना में लगबाग सत्तर प्रतिशत वृत्वी की गई है सरकार आज स्कूल से लेकर अलम्पिक पोडियम तक हमारे एक खिलाडियों के साथ टीम बेंबर मन कर साथ चलती है खेलो इंडिया के तहट देश भर में स्कूल से युनिवर्सिटी तक की खेल प्रतियोगी ताय हुई है इनमें बड़ी संख्या में हमारी बेटियों ने भी हिस्सा लिया है सरकार कदम कदम पर खिलाडियों के हर संबों मदद कर रही है अलम्पिक पोडियम स्कीम भी ऐसा ही एक प्रयास है इसके तहट देश के सिर्ष खिलाडियों को सरकार पूरे साल में खाने पीने फिट्टे से लेकर ट्रेनिंग साथ लाखो रुपिय की मदद देती है इसका परणाम हम आज हर अंतरास्तिय कंपेटिशन में देख रहे हैं अभी कुछ समय पहले ही वर्ल यूनिवर्सिटी गेम्स में भारप्ते इतिहास रजा है इन गेम्स के इतिहास में कुल मिलाकर भारप्त ने जितने मेडल जिते थे पितले कई दसकों में उससे जादा मेडल सिर्फ इस बार इस साल जीत करके हमारे बच्चे ले आए हैं वैसे आज से एश्यन गेम्स में शुरू हो रहे हैं एश्यन गेम्स में हिस्सा लेने गए सभी भारतिये खिलाडियों को मैं अपनी शुब कामनाई देता हूं साथ जो भारत के गाउं गाउं में कौने कौने में खेल प्रतिभाएं मोजूद है खेलों के महारत ही मोजूद है जरूरी है इने तलासना और इने तराशना आज छोटे से छोटे गाउं से निकले युवा पूरे देश की शान बने उविये हैं ये उदारण बताते हैं कि हमारे छोटे शहरों के खिलाडियों में कितना टैलेंट है कितनी प्रतिभाए है हमेज टैलेंट को जादा से जादा आउसर देने हैं इसलिए खेलो इंडिया अभियान से आज बहुत कम उम्र में ही देश के कौने कौने में टैलेंट की पहचान की जा रही है खिलाडियों की पहचान करके उन्हें इंटरनेस्कल लेवल का एटलीट बनाने के लिए सरकार हर कदम उठा रही है आज इस कारकम में बहुत से दिग्यल खिलाडी अमारे बीच विशेश तोर पर पधारे हैं स्पॉर्ट की दुनिया में उन्होंने देश का नाम रोशन किया है कासी ते इसने दिखाने के लिए मैं उन्हें सब का विशेश रुच्छे आभार व्यक्त करता हूँ मेरे परिवार जनों आज खिलाडियों को आगे बढ़ाने के लिए अच्छे कोच और अच्छे कोचिंग का होना उतना ही जरूरी है यहाँ जो दिख्यत खिलाडी मौझूद है वो इसकी एहमियत जताते हैं और इसको जानते हैं इसलिए आज सरकार खिलाडियों के लिए अच्छी कोचिंग की व्यवस्ता भी कर रही है जो खिलाडी बड़ी प्रतियोगीताओं में खेल कर आते हैं जिने राष्ट्रिय आंतर राष्ट्रिय अनुभव है उन्हें बतौर कोच काम करने के लिए पोस्ताइट किया जा रहा है देश में बिते कुछ वर्षों में युवाओं को अलग-अलग खेलों से जोड़ा गया है जात्यों सरकार गाउं गाउं में जो आजुनिक खेल के इंफ्रसेक्टर का निर्बार कर रही है उसे गाउं के छोटे कस्वा के खेलाडियों को भी नए मोके मिलेंगे पहले बहतर स्टेडियम जिर्फ बिल्ली मुंबई को लगत्ता चिन्नाई ऐसे बड़े शहरों में यूपलब दते अब देश के हर कोने में देश के दूर सुदूर इलाकों में भी खिलाडियों को ये सुविदाएं देने की कोशिच हो रही है मुझे खुशी है कि खेलो इंडिया प्रोग्रेम के तहट जो स्पॉर्ट इंफ्रसेक्टर बनाया जा रहा है उसका बहुत अधिकलाब हमारी बेटियों को हो रहा अब बेटियों को खेलने के लिए ट्रेजिंग के लिए गर से ज़्यादा दूर जाने की मजबूरी कम हो रही है जात्यों नई नेशनल एजुकेशन पॉलिशी में खेल को उसी केटेगरी में रखा गया है जैसे साइंस, कॉमर्स या दूसरी पढ़ाई हो पहले खेल को सिर्फ एक एक्स्ट्रा एक्टिविटी माना जाता था लेकिन अब ऐसा नहीं है अब स्पॉर्ट को स्कूलों में बकाइदा एक वीशय की तरब पढ़ाए जाना सै हुआ है यह हमारी सरकार है जितने देश की पहली नेशनल स्पॉर्ट युनिवर्सिटी मनिपूर में स्थापित थी है यूपी में भी स्पॉर्ट फैसलिटी पर हजारो करोड पे खर्च किये जा रहे है गौरकपूर के स्पॉर्ट स्कॉलेज के विस्तार से लेकर मेरट में मेजर भ्यांचंद खेल युनिवर्सिटी बनाने तक हमारे खेलाडियों के लिए नए स्पॉर्ट सेंटर बनाये जा रहा है साथियों देश के विकास के लिए खेल सुविदाओं का विस्तार बहुत आवश्चक है ये ना सिर्फ खेलों के लिए बल्कि देश की साख के लिहाद से भी महत्वपुड है हम ऐसे कई लोग दुनिया के कई शहरों को सिर्फ इसलिए जामते है क्योंकि वहाँ पर बड़े अंतराष्ट्य खेलों का आयोजन हुआ हमें भारत में भी ऐसे सेंटर बनाने होंगे जहां ऐसे अंतराष्ट्य खेल आयोजन किये जा सके ये स्टेडियम जिसकी आधार सिला आज रखी गई है खेलों के प्रति हमारे इसी संकल्प का साक्षी बनेगा ये स्टेडियम बस इंट और कंक्रीट से बना हुआ एक मैदान नहीं होगा बलकि ये पविश्च के भारत का एक बग्व्य प्रतिक बनेगा मैं खुद को भागेशाली मानता हूँ कि हर विकास कारे के लिए मेरी काशी अपना आशिरवाद लिए मेरे साथ ठड़ी रहती है आप लोगों के बिना काशी में कोई भी कारियस चिद्ध नहीं हो सकता है आपके आशिरवाद से हम काशी के काया कल्ब के लिए इसी तरह विकास के नए अध्याय लिखते रहेंगे एक बार भीर काशी के लोगों को पूरे पुर्वान चल को ग्रिकेड स्टेडियम के सिलान्यात की मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ हर हर महादेव धन्यवार भारत मता की भारत मता की हो और नविया खबरा देखन दे लिए सब्सक्राइब करो PBX News, the official YouTube channel